डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे class ninth electoral politics, civics का नया चैप्टर था। इसके प्रीवियसली हमने एक लेक्चर में डिस्कस किया था अबाउट दिस चैप्टर, ठीक है। हमने कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर बात की, हमने elections की बात की, elections होते क्या हैं, इसकी डेफिनेशन के ऊपर डिस्कस किया। हमने फिर डिस्कस किया कि हमें क्यों ज़रूरत होती है elections की इस आज के टाइम में, elections क्यों इंपॉर्टेंट है। फिर हमने ये भी डिस्कस किया था कि जब जो वोटर्स होते हैं उनके पास में कौन सी चॉइसेस होती है elections के दौरान। फिर हमने डिस्कस किया कि what makes an election democratic. हमने कुछ कैटेगरीज देखी, पांच वो टॉपिक्स देखे, वो फैक्टर्स देखे जिनके बिहाफ पे हम मान सकते हैं कि elections जो होते हैं वो डेमोक्रेटिक होते हैं कि नहीं होते हैं। फिर हमने बात की कि पॉलिटिकल कंपटीशन जो होता है पॉलिटिक्स में, जो अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ एक पोस्ट के लिए, एक पावर को गेन करने के लिए जब कंपटीशन में उतरती है तो उनका बेनिफिट क्या होता है, उसके मेरिट्स क्या हैं और डीमेरिट्स क्या हैं। हमने कुछ लगभग चार मेरिट्स देखे थे, चाहे लास्ट वाले को आप छोड़ भी दो अगर, तो ऊपर के तीन मेरिट्स हमने जो देखे और उसके अगेंस्ट में जो चार डीमेरिट देखे, उससे हमें पता चला कि कंपटीशन अल्टीमेटली जो होता है वो डर्टी तो होता है आज के टाइम पे, अनहेल्दी तो है, but that is really important. हमने यहाँ तक डिस्कस कर लिया था। आज जो हम पढ़ने वाले हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक को पढ़ेंगे, एंड that would be कि elections इंडिया में कैसे होते हैं। बहुत ही सिंपल टॉपिक है, बहुत ही सिंपल है। अगर ये चैप्टर को देखा जाए तो इसको आप अगर सेल्फ भी पढ़ते हैं तो भी ऑटोमेटिकली इन सब के आंसर आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो भारत में elections कैसे होते हैं तुम जानते हो इसके बारे में अच्छे से, और बहुत सिंपल फॉर्म में आप जान जाओगे, समझ जाओगे अगर अब तक नहीं जानते हो तो, कि भारत में elections कैसे होते हैं। उसका सबसे बेस्ट वे है, उसका सबसे बेस्ट तरीका है कि आप इसको कंसेप्ट क्लियर करते हुए समझो, ठीक है, कि भाई इलेक्शन जो इंडिया में होते हैं वो किस किस लेवल पे होते हैं और किस किस तरीके से होते हैं। तो हम सबसे पहले यही जानने की कोशिश कर रहे हैं, हम ये देख रहे हैं कि इंडिया में इलेक्शन जो होते हैं वो कैसे होते हैं। चलो वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि elections to choose people's representative. अब ये जो रिप्रेजेंटेटिव हम चुनने वाले हैं, कहाँ कहाँ के लिए चुनने वाले हैं? We are going to choose for Lok Sabha, Vidhan Sabha जिसको आप लेजिस्लेटिव असेंबली भी कहते हो, स्टेट असेंबली। नेक्स्ट फॉर, ये तो कितने टाइम के लिए, हर पाँच साल के लिए। फिर हम ये जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं ये पाँच साल के लिए चुन लेते हैं। इसके अलावा लोकल गवर्नमेंट के elections भी होते हैं, उनके अंदर भी हम क्या करते हैं, अपने लोगों को चुनते हैं। अगर आप इसको ये कह दोगे ना कि ये these are general elections, अगर आप इसको जनरल elections कह दोगे तो भी ठीक है। जनरल elections का मतलब हो गया लोकसभा और विधानसभा, लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए elections आपने चुने। जो रिप्रेजेंटेटिव होंगे लोकसभा के होंगे उसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहा जाएगा, एमपी कहा जाएगा, और जो लोग विधानसभा के होंगे उन्हें मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली कहा जाएगा, विधानसभा सदस्य। ये हिंदी टर्म है, तो आप अगर इसकी जगह लेजिस्लेटिव असेंबली बोलते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एमपीज तो कब चुने जाते हैं? एमपीज जो लोकसभा के elections होंगे उसमें जो इस पर्सन को चूज किया जाएगा that would be consider as member of parliament, MP और एमएलए। एमएलए कौन होगा? जो लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर होगा। ये तो है हमारी general election. These are the, this is actually first term. The second term is by elections. अब ये बाय elections क्या होता है देखो, by election. By election is an election that is held to choose a candidate in place of member of legislature who has resigned suddenly or dead. सोचो, एक जगह है एक्स वाई जेड कॉन्स्टिट्यूएंसी है हमारी, उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में से जो रिप्रेजेंटेटिव था अचानक से उसकी डेथ हो गई, बीमार हो गया या फिर उसने रिजाइन कर दिया, तो वहाँ पर जो लोग हैं उन लोगों ने अपना रिप्रेजेंटेटिव बना करके जिसको एमएलए बनाया है या एमपी बनाया है, वो जगह तो खाली हो गई। अब उन लोगों को कौन रिप्रेजेंट करेगा लोकसभा में या विधानसभा में? ऐसे में उस चीज को, उस पर्सन को, उस पोस्ट को वापस से रिफिल करने के लिए जो elections होते हैं उनको हम सेकंड कैटेगरी कहते हैं, and that is by elections. ये तो था हमारा election in regular interval and this is by election जब कोई सडनली रिजाइन कर दे या वो मर जाए। यहाँ तक समझ में आ गया। दूस-, तीसरा पॉइंट देखते हैं अपन, दूसरा तो हो गया, तीसरा देखते हैं मिड टर्म इलेक्शन। ये एक ऐसा इलेक्शन होता है जो किसी भी, आ, किसी भी नए हाउस को कॉन्स्टिट्यूट करने के लिए लेजिस्लेचर में, या देखो कई बार क्या होगा, जैसे प्राइम मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर ने रिजाइन कर दिया, या ऐसा भी होता है ना कई बार मेजॉरिटी, पहले तो कॉलिजन गवर्नमेंट बनी थी, कॉलिजन गवर्नमेंट का मतलब जिसको लोकसभा में या विधानसभा में क्लियर मेजॉरिटी नहीं मिली और उन्होंने अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज को अपने फेथ में लेकर के अपनी गवर्नमेंट बनाई थी, but mid of the term उन्होंने क्या किया, वो जो फेथ था, वो जो एक कॉन्फिडेंस था वो खो दिया। ऐसे में वो जो गवर्नमेंट है अब क्लियर मेजॉरिटी नहीं दिखा पा रही है लोकसभा और राज्यसभा में, तो वो सरकार क्या होगी, गिर जाएगी। इसको पॉलिटिक्स की लैंग्वेज में कहते हैं सरकार का गिर जाना। ऐसे में अब कोई सरकार नहीं है और जो अपोजिशन पार्टी थी वो भी कॉन्फिडेंस के अंदर नहीं है, उसके पास भी मेजॉरिटी नहीं है, तो ऐसे में मिड टर्म अगर टाइम ड्यूरेशन कंप्लीट होने से पहले अगर किसी भी, जैसे समझो 2019 में elections हुए, उसके पहले 2014 में हुए, ठीक है, अब ऑब्वियसली कब होंगे, 2024-25 में, है ना, तो, तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा, 2024-25 में जब elections होंगे तो उसके पहले सोचिए इस टाइम ड्यूरेशन के बीच में नरेंद्र मोदी की जो गवर्नमेंट है उसमें लोगों का फेथ जो है, उनके जो एम एल ए, एम पीज हैं, वो एम पीज उनका साथ देना बंद कर दें, तो ऐसे में इस Elections होने हैं 2024 में, बट उसके पहले ही अगर elections हो जाएं तो उसको कहा जाएगा मिड टर्म elections. बहुत ही सिंपल सी बात है कि अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी कॉन्फिडेंस खो देती है अपना लोकसभा में या फिर लेजिस्लेटिव असेंबली में, तो इन बिटवीन नए जनरल elections आने से पहले ही अगर elections करवाने पड़ जाएं तो उसको कहा जाता है मिड टर्म elections. ठीक है, यहां पर बात की जा रही थी केवल एक कैंडिडेट की, यहां बात की जा रही है एक पूरी गवर्नमेंट की, पूरे हाउस की, लोकसभा पूरा हाउस, ठीक है, या फिर लेजिस्लेटिव असेंबली पूरा हाउस। नेक्स्ट टॉपिक में बात करते हैं कि जो यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज होती है ये क्या करती है। ये एक ऐसा पर्सन होगा जो चौदह साल, सॉरी अठारह साल का होगा, 18 साल से ज़्यादा होना चाहिए और उसके पास में वोटिंग राइट होने चाहिए। अब ये जो पर्सन होगा, लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकती है, थर्ड जेंडर भी हो सकता है। इसको किसी भी तरीके से आप डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते कि केवल मेल्स के पास में राइट होगा, फीमेल्स के पास में नहीं होना चाहिए। याद करो फ्रेंच रेवोल्यूशन हमने पढ़ा तो वहां पे विमेन के पास में वोटिंग राइट नहीं था, that was discrimination on the basis of sex. ठीक है, तो ऐसे में क्या कहा गया, डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए किसी भी बेस पर, क्या लड़का हो, लड़की हो, थर्ड जेंडर हो, इन सब के पास में जो भी पर्सन 18 साल का हो जाएगा, गरीब हो, अमीर हो, पढ़ा लिखा हो, अनपढ़ हो, मेंटली डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए बस। तो अगर 18 साल का है तो दे हैव द राइट कि वो वोट डाल सकते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव को चूज कर सकते हैं। ये तो फर्स्ट टर्म है, ये फर्स्ट टाइप है। मतलब आप ये देखो कि इंडिया के अंदर elections जो होते हैं उसके अंदर elections किस किस के होंगे, लोकसभा के और लेजिस्लेटिव असेंबली के। कब कब हो सकते हैं? एक तो जनरल elections होंगे हर 5 साल में, अचानक से कोई एक रिप्रेजेंटेटिव हट गया है तो उस रिप्रेजेंटेटिव के लिए बाय elections, और अगर गवर्नमेंट ही हट गई है पूरी तरीके से तो उसको मिड टर्म इलेक्शन कहेंगे। पार्टिसिपेट कौन करेगा elections में? पार्टिसिपेट करेंगे 18 साल से बड़ा हर वो व्यक्ति जो उस जगह का, उस कॉन्स्टिट्यूएंसी का पार्ट है। अब देखते हैं इसको थोड़ा सा और अच्छे समझने की कोशिश करें कि इसका जो फर्स्ट जो टॉपिक आ रहा है that comes, अभी मैंने आपको कहा कि लोकसभा, लोकसभा और लेजिस्लेटिव असेंबली, तो ऐसे में इंडिया के अंदर ये जो लोकसभा के elections होते हैं तो ये कहाँ कहाँ पर होंगे? क्या जम्मू कश्मीर में होंगे, क्या केवल दिल्ली में होंगे, केवल तमिलनाडु में होंगे, कि पूरे भारत में होंगे? तो पूरे भारत में होंगे तो कितने लोग चुने जाएंगे उसमें से? तुम बहुत अच्छे से जानते हो कि अगर हम लोकसभा की बात करें तो लोकसभा के अंदर अगर मैं टोटल मेंबर्स की बात करूं तो लगभग मान के चलें आप 552, ये तो मैक्सिमम है। एंड, uh, अगर हम प्रेजेंटली मेंबर्स की बात करें तो दे आर 545, इतने ये प्रेजेंटली मेंबर्स हैं इसमें, ठीक है, इतनी सीट्स हैं इसमें भरी हुई। और देखो अब, अब इसको थोड़ा सा और दिमाग लगा के समझने की कोशिश करते हैं कि इंडिया के अंदर ये जो रिप्रेजेंटेटिव सिस्टम है वो अपने जितने भी लोग हैं इलेक्ट्रल कॉन्स्टिट्यूएंसीज, ये कॉन्स्टिट्यूएंसीज क्या होता है कि भैया ये जो इंडिया है ना, कि ये जो इंडिया है टाइम लग जाएगा थोड़ा सा, एक छोटा सा छोटू सा एक मैप बना रहे हैं अपन, ठीक है, कि भाई ये पूरा ये जो इंडिया है, इस इंडिया को आपने कितने पार्ट्स में डिवाइड किया और कहां पर कौन सा सिस्टम चल रहा है अपने रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट करने के लिए। तो तुम बहुत अच्छे से जानते हो कि हमारे यहां पर रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है, तो पूरे इंडिया के अंदर एक एरिया को बेस बनाते हुए रिप्रेजेंटेटिव, अ, चूज किए जाएंगे और ये जो रिप्रेजेंटेटिव होंगे इनका डिवीजन होगा अलग-अलग एरिया पे, अलग-अलग सिचुएशंस के बिहाफ पे। आप ऐसे समझ लो पूरे इंडिया को अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड किया गया है और अलग-अलग जगहों को जो इन्होंने डिवाइड किया उन्हें कहा गया कॉन्स्टिट्यूएंसीज। कॉन्स्टिट्यूएंसीज मतलब वो प्लेसेस जहां पर रिप्रेजेंटेटिव चुने जाएंगे। अर्लियर ये जो सिचुएशन थी ये ब्रिटिशर्स के टाइम से ही आ गई थी हमारे पास में, and that is one person over the ten lakh people. ये उस टाइम की बात थी जब हमारे यहाँ पर इस तरह की लोकसभा का फॉर्मेशन हो रहा था। आगे चलकर किसी को हमने फॉरवर्ड करते गए, हम देखते गए सिचुएशन के हिसाब से हमने पूरे इंडिया को अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड कर दिया। पूरे इंडिया को जब हमने अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया तो हमारे पास में कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज आई? We got 543 constituencies. India के अंदर जो लोकसभा है उसमें जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो टोटल 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइडेड हैं। मतलब आप 543 एमपीज चुनोगे लोकसभा के लिए और ये जो एमपीज होंगे they would be consider as representative of the people. कहां पे? लोकसभा में। समझ में आया यहां तक बात? चलिए आगे देखते हैं क्या कहता है। देखते हैं कि one of the features of democratic election is that every vote should have the equal value. ये बात मैंने आपको प्रीवियस वाले लेक्चर में भी बोली थी कि elections डेमोक्रेटिक तब हो सकते हैं जब यहाँ पर हर एक पर्सन को आपने जो वोटिंग वैल्यू दे रखी है वो पर person you must give the one vote one value system. ये one vote one value system होना चाहिए, अदरवाइज तो आपने जो अपर क्लास है लोअर क्लास है उसमें फर्क कर दिया, ठीक है। तो ऐसे इसने कहा कि elections के अंदर ये जो रिप्रेजेंटेटिव हमने चुन लिए that is fine कि कितने हैं टोटल, आपने कॉन्स्टिट्यूएंसीज बना दी 543 एंड उसके अंदर रहने वाले जो लोग हैं उनको भी आपने इक्वली रिप्रेजेंटेशनशिप दिया है। और उसके लिए क्या जरूरी है कि इसका मतलब है कि जो भी पर्सन वोट डालेगा अपने रिप्रेजेंटेटिव के लिए उसके पास पहली चीज तो वोटिंग राइट होना चाहिए, चाहे वो कहीं से भी बिलोंग करता हो, और उसके वोट का वैल्यू भी इक्वल होना चाहिए हर एक पर्सन के, किसी भी तरीके से डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। इस बात को इंश्योर करने के लिए अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अंदर जब elections होते हैं तो मतलब आप ये मान के चलो, जब ये डिविजन्स हो रहा था, कॉन्स्टिट्यूएंसीज डिसाइड की जा रही थी, तो यहाँ पर ऐसे एफर्ट डाले गए कि जो मेंबर्स होंगे इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में दे मस्ट बी सिमिलर, मतलब लगभग लगभग पास में होनी चाहिए। ये बात प्रैक्टिकली पॉसिबल तो नहीं है कि जो elections के अंदर रिप्रेजेंटेटिव होंगे अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में वो इक्वली होंगे। जैसे कॉन्स्टिट्यूएंसी ए है उसमें 10 लाख है तो कॉन्स्टिट्यूएंसी बी में भी 10 लाख हो, इट इज़ नॉट कंपलसरी और ज़रूरी भी नहीं है ऐसा हो। लेकिन हाँ, ये बात ज़रूर है कि लगभग रफली जब इसको डिसाइड किया जा रहा था तो उसको देखा गया कि लगभग इक्वल रिप्रेजेंटेशनशिप होना चाहिए। ऐसा नहीं होगा तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। जैसे इमेजिन कीजिए कि राजस्थान से 4 लोगों को लोकसभा के अंदर मेंबरशिप मिली, केवल 4 लोगों को, तो ऐसे में तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। पूरे जो स्टेट्स बड़े हैं या जो स्टेट्स छोटे हैं उनका रिप्रेजेंटेशनशिप इक्वल नहीं हो पाएगा लोकसभा या राज्यसभा में, ठीक है। तो दैट इज़ इंपॉर्टेंट कि लोकसभा के लिए, राज्यसभा के लिए, लेजिस्लेटिव असेंबलीज के लिए जो भी elections में हम, अ, पीपल रिप्रेजेंटेटिव बना करके भेज रहे हैं, they must be belong to the equal constituencies, और जो देश डिवाइड हो कॉन्स्टिट्यूएंसीज में वो भी इक्वली इसी तरीके से डिवाइड होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारे यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है कि यहाँ पर जो elections होते हैं कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर, elections के अंदर, अगर ये बात तो आपने कर ली लोकसभा की और राज्यसभा की कि लोकसभा को कितने पार्ट्स में आपने डिवाइड किया, राज्यसभा को कितने पार्ट्स में। हालाँकि राज्यसभा के बारे में बता देता हूँ, maximum five two hundred and fifty members हो सकते हैं, प्रेजेंटली 245 एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है। लोकसभा के बारे में ही मैंने आपको बता दिया। ऐसे ही स्टेट असेंबलीज के साथ में भी है, जिसको आपने अभी विधानसभा पढ़ा, लेजिस्लेटिव असेंबली आपने पढ़ा, तो सेम वही चीज़ यहाँ पर भी है कि जब elections होते हैं तो स्टेट असेंबली को भी डिवाइड किया जाता है। स्टेट असेंबली भी अलग-अलग इलेक्ट्रॉल कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइडेड है। आप जानते हो कि हर स्टेट के अंदर सिटीज़ भी होती है, अर्बन एरियाज भी होते हैं, रूरल एरियाज भी होते हैं। तो यहाँ पर क्या किया है, जो स्टेट असेंबली है उसको भी डिवाइड कर दिया इन्होंने। अब डिवाइड कैसे किया है, on the basis of population, कि ये जो असेंबलीज हैं, these are, uh, the assembly seats are divided on the basis of population, size of area, ठीक है, कितना बड़ा है और कितने लोग रह रहे हैं, इसके हिसाब से number of people, number of constituencies decide की जाती है। Each parliamentary constituency has the number of assembly constitutions. Uh, sorry, इसने बोला each parliamentary constituencies has a number of assembly constituencies. Okay, okay, okay. देखो भाई, इसने कहा, सोचिए लोकसभा राज्यसभा है, लोकसभा और राज्यसभा क्या बनाती है, अपनी पार्लियामेंट बनाती है। और ये जो पार्लियामेंट के अंदर जितनी सीट्स हैं, जैसे मैं लोकसभा की बात करूँ तो 543 ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में स्टेट असेंबलीज भी होती हैं।
बात समझ में आई? ये तो है आपके सेंट्रल लेवल पे। अब ऑफ कोर्स बात मान के चलो 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज स्टेट्स में भी तो आएगी, 28 स्टेट्स एंड 8 यूनियन टेरिटरीज में भी तो आएगी। ऐसे में आपको ये दिमाग में रखना है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं इनके अंदर स्टेट असेंबलीज, स्टेट कॉन्स्टिट्यूएंसीज का भी रोल होता है। कैसे रोल होता है देखो नेक्स्ट लाइन में, इसका रोल समझने की कोशिश करो। सेम प्रिंसिपल फॉलो किया जाता है जब पंचायत के elections होते हैं, म्युनिसिपैलिटीज के elections होते हैं। हर गांव से हर टाउन को डिवाइड कर दिया जाता है अलग-अलग वार्ड्स में और हर वार्ड से इलेक्ट किया जाता है एक रिप्रेजेंटेटिव। सेम वही कंडीशन। क्या कंडीशन बोली कि भाई आपने 543 तो अपने रिप्रेजेंटेटिव बना लिए और ये जो रिप्रेजेंटेटिव है इन्होंने लोकसभा में अपना रिप्रेजेंटेशनशिप देकर के, मेजॉरिटी देकर के गवर्नमेंट भी बना ली। अब ये बात मान के चलो ये लोग जो चुने जा रहे हैं 543 किसी ना किसी स्टेट से तो बिलोंग करेंगे, उस स्टेट के लोग भी अपने आप को डिवाइड करेंगे अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, और ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज होंगी इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज को आगे म्युनिसिपैलिटीज और पंचायती राज में डिवाइड कर दिया जाएगा, और इन कॉन्स्टिट्यूएंसीज को विलेज को और अर्बन एरियाज को वार्ड्स में डिवाइड करके एक-एक बंदा चुना जाएगा जो कि रिप्रेजेंटेशनशिप करेगा। अरे बहुत ही सिंपल है, ऐसे समझ लेना कि जब आप स्टेट गवर्नमेंट चुनते हैं तो स्टेट गवर्नमेंट के लिए भी एम एल ए चुनते हैं, और जब आप सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुन रहे हैं तो भी ये लोग मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड हैं, क्योंकि इनमें से भी तो कुछ निकल के इसमें जाएंगे, और एम एल एज भी can be the member of parliament. आपको नरेंद्र मोदी जी के बारे में ध्यान हो तो जो एम, एम एल ए थे वो कहाँ, कहाँ पे, अ, एम एल ए थे पहले वो गुजरात में, एम एल ए रहते हुए उनको चीफ मिनिस्टर बनने का मौका मिला, और चीफ मिनिस्टर का जब elections उन्होंने जीते उसके पैरेलल ही 2014 में उन्होंने प्राइम मिनिस्टर का जो इलेक्शन था, प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन नहीं होता, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का इलेक्शन होता है, तो वो इलेक्शन भी उन्होंने जीत लिया। तो ऐसे में they can be the same, ये कॉन्स्टिट्यूएंसीज पूरा भारत इसमें डिवाइडेड है, पूरे भारत के स्टेट इसमें भी डिवाइडेड है, तो दोनों से एक दूसरे से सिमिलर हैं। तो अगर कोई छोटे से छोटा लेवल पे elections हम देखते हैं तो वो होते हैं वार्ड मेंबर्स के elections. ठीक है, समझ आई बात? तो आप अगर हर पांच साल की बात करें तो every five year you will give vote in at three level. पहले तो सेंट्रल गवर्नमेंट लोकसभा मेंबर चुनने के लिए, फिर है स्टेट असेंबली के मेंबर चुनने के लिए, और लास्ट वार्ड मेंबर चुनने के लिए, पार्षद बोलते हैं ना जिसको अपन, वो वाला। तो पार्षद या फिर पंचायती राज के अंदर लोग चुनने के लिए you give vote, आप वोट देते हैं। तो हम हर पांच साल में लगभग एवरेज तीन लोगों के लिए तीन बार के लिए वोटिंग करते हैं। ठीक है बेटा, समझ में आ गया? चलिए आगे देखें।
इसके अंदर हमने देखा कि इंडिया में जो elections होते हैं वो कैसे होते हैं, इसी को पढ़ रहे हैं हम। और इसके अंदर हमने जो टॉपिक डिसाइड किया वो अभी क्या देखा है, हमने देखा है कि इलेक्ट्रॉल कॉन्स्टिट्यूएंसीज, जिसको अपन ने अभी जस्ट पढ़ा है शायद, आ, हाँ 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 बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है। आगे इसको हम थोड़ा सा और डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखो भाई, थोड़ा सा शायद नंबरिंग में कहीं प्रॉब्लम है। इलेक्ट्रॉल कॉन्स्टिट्यूएंसीज को मैंने बता दिया है, ये एक बार और रिपीट हो गया है तो थोड़ा सा इसको इग्नोर करते हुए चलो, ठीक है। फिर मैंने यहाँ पर आपको बताया कि विलेजेस को भी, टाउन्स को भी डिवाइड कर दिया जाता है वार्ड्स वगैरह में। अब ये वापस से एक बार रिपीट हो गया है तो इसको इग्नोर मारेंगे। आगे आ जाओ, ये पॉइंट नंबर बी है यहाँ पे, वोटर लिस्ट, सी है, सॉरी सी कौन सा है? अच्छा थोड़ा सा देखो एक बार डिविजन्स बता देता हूँ। ये इलेक्ट्रॉल कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, फिर इसके अलावा ये वोटर लिस्ट है, ये बी होगा, ठीक है, ये बी कर लीजिएगा इसको आप, दिस इज बी, कंफ्यूज नहीं होना भाई, ठीक है। आगे देखो, अब वोटर लिस्ट की बात करें, कौन-कौन एलिजिबल होगा कौन एलिजिबल नहीं होगा, इसको हम डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। कौन पर्सन, मैंने ये तो बता दिया तुम्हें कि the people will, uh, choose their representative, but who will be the actually voter. तो वोटर होने के लिए क्या-क्या चीजें आपको चाहिए, तो मैंने आपको बताया था वोटर लिस्ट में you must have the name. एक लिस्ट बनेगी इन सभी कॉन्स्टिट्यूएंसीज से जिसमें जितने भी वोटर्स होंगे उन सभी का नाम होगा। इस लिस्ट के अंदर ये लिस्ट कौन बनाता है, ये लिस्ट बनाता है आपके इलेक्शन कमीशन। इसको क्या कहा जाता है, इस लिस्ट को क्या कहा जाता है, इसको अच्छे से समझना। This list is the official called electoral roll. Electoral roll का मतलब आपका मतलब क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है, इलेक्ट्रल रोल। और आगे चल के इसको कॉमनली हम जानते हैं वोटर्स लिस्ट, ठीक है। बात समझें कि जो लिस्ट है जिसमें जो एलिजिबल वोटर्स हैं, जो मेंटली प्रिपेयर्ड हैं, जो 18 साल के हैं, जिनके पास में वोटिंग राइट्स हैं, जिनके पास में वो एक पहचान पत्र बना हुआ है, तो ऐसे में ये जो लोग हैं जिनके नाम इसमें एड ऑन होते हैं, they must have, they must, uh, actually they are recognised by the election commission, और उनका जो नाम होता है वो वोटर लिस्ट में होता है, ठीक है, जिसके अंदर वो लोग मेंशन किए जाते हैं कि हाँ भाई ये ये पर्सन है इस इस एरिया से, they have the right to choose the representative, वो वोट डाल सकते हैं। हमारी कंट्री में जो सिटीजन है 18 साल के हैं और जिनके पास में elections में पार्टिसिपेट करने का राइट है, जिनको राइट टू वोट दिया गया है, उन सभी को इस वोटिंग लिस्ट में, अ, मौका मिलता है बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के on the basis of caste, religion और जेंडर, ठीक है। हर एक पर्सन, बच्चों वाली बात होगी ना तो, लेकिन इसमें समझने वाली बात क्या है, वोटर लिस्ट क्या, तो वोटर लिस्ट एक ऐसी कंडीशन जहां पे लोग, अ, मेंशन होंगी कि कौन उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए वोट कर सकता है, ठीक है। आगे देखिए, कुछ some criminals and, uh, some criminals and person with unsound mind can be denied to the right to vote but only in a rare situation. कुछ लोग, मैंने आपको बताया था कि अनसाउंड माइंड मतलब थोड़े से अगर, अ, आप ऐसे समझ सकते हो कि अगर कोई पर्सन है जो कि डिसेबिलिटी तो कहना अच्छा नहीं होता उन लोगों के लिए, आप ये कह सकते हो कि स्पेशल जो चाइल्ड होते हैं या स्पेशल जो लोग होते हैं उनको एक बार के लिए वोटिंग राइट नहीं दिया जाता, क्योंकि they are not able to choose a correct person for them. और अगर अब वोट डाला है तो हो सकता है उनके जो वोट है कहीं ना कहीं एक नेगेटिव और गलत इंसान के पास में चले जाएँ तो उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। और इन लोगों को तो बिल्कुल नहीं देना चाहिए। क्रिमिनल माइंड वाले होते हैं ना, उनको तो देना ही नहीं चाहिए। जो क्रिमिनल्स हैं वो तो अच्छे आदमी को थोड़ी चुनेंगे। तो क्रिमिनल्स को और ऐसा कोई पर्सन है जो कि स्पेशल केस है तो उन लोगों को कई रेयर कंडीशंस में वोटिंग राइट्स नहीं होते, ठीक है, ये बात समझ जाइएगा। नेक्स्ट है, in the last few years a new system of election photo identity card, EPIC कहा जाता है इसको, election photo identity card has been introduced. The government has tried to give this card to every person on the voters list. आपको ध्यान होगा मेरे पास भी एक वोटर आईडी कार्ड है जिसमें मेरा नाम है, मेरा एक जो रजिस्टर मुझे किया गया है इस इलेक्शन, अ, जो वोटर्स लिस्ट है उसमें जो मुझे नाम मिला है, जो मुझे नंबर दिया गया है, वो एक यूनिक नंबर मुझे दिया गया है। सबके पास में होता है। आप अपने पेरेंट्स से पूछिएगा कि उनके पास में क्या वो वोटर आईडी कार्ड है, और जो वोटर आईडी कार्ड अगर है तो उसमें आप देखिएगा, नंबर देखिएगा, उसमें वार्ड नंबर आएगा, आप कहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो सारी चीज़ें आएंगी। यू मस्ट सी, आपको देखना चाहिए, ठीक है। गवर्नमेंट ने ट्राई किया नया सिस्टम अडॉप्ट करने का, नया सिस्टम लेकर आने का, एंड काफ़ी हद तक ये अच्छा भी है, सूदिंग भी है और इसका बेनिफिट भी मिलता है। लेकिन तुम जानते हो कि बहुत सारे मिस्टेक्स हैं, सिस्टम बहुत बड़ा है, लोग बहुत ज़्यादा हैं, तो मिस्टेक्स और प्रोबेबिलिटीज़ तो कंटिन्यूसली चलती रहती है, मिस्टेक्स होती है, प्रोबेबिलिटीज़ की बनी रहती है, ठीक है। तो वोटर लिस्ट वाला कंसेप्ट मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखें, आगे है कि कैसे नॉमिनेशन हम फिल कर सकते हैं कैंडिडेट्स का, मतलब कौन पर्सन है जो अपना नॉमिनेशन दे सकता है, कौन पर्सन है जो अपने आप को एज ए रिप्रेजेंटेटिव कंसिडर करवा सकता है। तो चलें शुरू करते हैं, छोटा सा ही है, देखते हैं, नन्ना सा ही है कि who are the candidates, who can be the candidates, who can be nominated as the candidate कि भैया मैं रिप्रेजेंटेटिव बनना चाहता हूं, मैं तो वोटर तो बन जाऊंगा अठारह साल का होते ही, बट रिप्रेजेंटेटिव कौन बन सकता है? अच्छा क्वेश्चन है। देखो भाई कि जो कोई भी वोटर बनना चाहता है, कोई भी कैंडिडेट बनना चाहता है तो वो बन सकता है, कोई ऐसा डिस्क्रिमिनेशन वाली बात है ही नहीं। कोई भी अगर नॉमिनेशन फिल करना चाहता है तो दे कैन डू, इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करना चाहता है तो दे कैन डू. लेकिन देखिए अगर कोई बंदा है जो इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करेगा तो उसकी एज होनी चाहिए कम से कम 25 साल, और अगर किसी को वोटर बनना है तो उसकी एज होनी चाहिए लगभग 18 साल। बहुत सिंपल सी बात बताऊं, लोकसभा मेंबर बनना है अगर आपको तो कम से कम 25 साल के होने चाहिए, लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर बनना है तो 25 साल होने चाहिए, राज्यसभा का मेंबर बनना है चाहे आप अगर तो उसके लिए एज होनी चाहिए करीबन 30 साल, और प्रेसिडेंट बनना है तो लगभग आप होने चाहिए 35 साल, ठीक है। तो ये याद रखें आप कि if you want to be the part of Lok Sabha, Rajya Sabha और लेजिस्लेटिव असेंबली, तो उसके लिए वोट मतलब एज लिमिटेशन इन्होंने डिसाइड कर रखी है। तो who can be the nominated, who can be nominated, minimum age क्या, तो मिनिमम एज का क्राइटेरिया 25 साल। और क्या दूसरे कोई क्राइटेरियाज हैं? तो देखो भाई कुछ क्राइटेरियाज हैं। Yes, every person who wish to contest elections has to fill a nomination form and give some money as a security deposit. बहुत ही नॉमिनल मनी दी जाती है, बहुत ही छोटा सा एक अमाउंट उनसे लिया जाता है एज अ सिक्योरिटी, ठीक है। और उनसे कुछ डिक्लेरेशन साइन करवाए जाते हैं, कुछ नॉमिनेशन फॉर्म भरवाए जाते हैं। क्या है लीगल डिक्लेरेशंस, क्या है लीगल नॉमिनेशन, सुप्रीम कोर्ट लेता है इसको। अगर आप कैंडिडेट बनना चाह रहे हैं तो कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर बतानी होती है अपनी। क्या क्या चीज़ें हैं, लेट्स हैव अ लुक। कि हर कैंडिडेट जो भी अपने आप को नॉमिनेट करना चाहता है एज अ कैंडिडेट, उसको लीगल डिक्लेरेशन साइन करने पड़ते हैं। जो लीगल डिक्लेरेशन है, इस डिक्लेरेशन के अंदर उसको बताना होता है कि उसके ऊपर क्या कभी कोई सीरियस क्रिमिनल ऑफेंस लगा है, क्या उसके ऊपर कोई केस चल रहा है, क्या कोई केस पेंडिंग है उसके अगेंस्ट में, उसको बताना पड़ता है। हालांकि मैक्सिमम हमारे यहाँ जो मिनिस्टर्स होते हैं, लगभग, अ, मैं किसी को पॉइंट आउट नहीं कर रहा हूँ, बट अगर कोई भी, बहुत बार ऐसा देखा जाता है अपने इंडिया में कि जो क्रिमिनल, अ, जिनका बैकग्राउंड रहा होता है उनकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है कि वो जीत जाते हैं। तो पहले सुप्रीम कोर्ट पूछता है कि भैया जो भी कैंडिडेट ये, अ, नॉमिनेशन फिल कर रहा है और वो बनना चाहता है अगर कुछ, तो ऐसे में क्या उसके ऊपर कोई केस चल रहा है, क्या ऐसी कोई चीज़ हुई है उसके साथ। Every candidate has to make a legal declaration, her candidate को भरना पड़ता है एंड उनको अपने पैसे की, असेट्स की, उनके लाइबिलिटीज़ की, सारी की सारी अपनी फैमिली मेम्बर्स की इनकम, उनके रिसोर्सेज, वो सारी चीज़ें बतानी पड़ती हैं। कितना पैसा आपके पास है, उससे एटलीस्ट कंपेयर कर सकते हैं। आगे आने वाले टाइम में वापस आप नॉमिनेशन फिल करोगे तो आपकी प्रॉपर्टी कितनी बढ़ी, कितनी प्रॉपर्टी है आपके पास, सुप्रीम कोर्ट इसको पूछ सकता है, ठीक है। हालांकि होता है कई बार कि पैसा बढ़ जाता है, कोई पूछता नहीं दोबारा। तो टोटल असेट्स आपकी कितनी है, टोटल लाइबिलिटीज़ आपकी कितनी है, कितना पैसा है, कितना आपको देना है, कितना आपने कर्जा ले रखा है, वॉट एवर जो कुछ भी है सारी डिटेल आपसे पूछेंगे, आपकी फैमिली की डिटेल्स भी पूछेंगे। ये बहुत शाणे होते हैं, बहुत दिमाग होते हैं इनके पास, ये खुद के नाम से कुछ नहीं लेते हैं, ये अपने फैमिली मेम्बर्स के नाम से लेते हैं। तो जो सुप्रीम कोर्ट है वो उनके भी अंकल हैं, तो वो क्या करते हैं, वो बोलते हैं अपनी फैमिली के बारे में ही बताओ। तो ऐसा सीन है। तो every candidate has to make a legal declaration giving full detail of education qualification of the candidates. कि यहां पर इनको ये डिक्लेरेशन देना पड़ेगा कि तुम्हें अपनी क्वालिफिकेशंस बतानी पड़ेगी, कितने पढ़े लिखे हो, हमारे पे रूल तो करना चाहते हो लेकिन तुम वास्तव में पढ़े लिखे भी हो कि नहीं, ये चीज़ भी अश्योर्ड करनी पड़ेगी, बताना पड़ेगा उसमें। और ये जो सारे डिक्लेरेशन है, all such information can be published, इसको पब्लिक किया जा सकता है और ये पब्लिक होती है। इसको हम एज अ मतलब एक अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। इफ वी आर वोटर तो we can see this as opportunity कि हम, अ, किस कैंडिडेट को चूज कर रहे हैं, उसका बैकग्राउंड क्या है, कितना पैसा है उसके पास, कितना पढ़ा लिखा है, ये सारी चीज़ें सोच समझ के हम कंपेयर करके लोगों को हमारा डिसीजन ले सकते हैं, उन्हें एक्चुअली वोट कर सकते हैं, उन्हें नॉमिनेट कर सकते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें।
होपफुली तुम्हें समझ में आ गया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो पूछ लीजिएगा। आज के लिए इतना ही हम कर रहे हैं। हमने जितना पढ़ा है उसको प्लीज़ एक बार आप रिकैप करें, कोई इश्यूज आए तो पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, डिस्कस करेंगे इसके आगे, चैप्टर को जल्दी जल्दी खत्म करेंगे और जल्दी जल्दी कोर्स कंप्लीट करके रिवीजन पर आएंगे। NTSE एग्जाम के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो प्लीज़ फोकस करें अच्छे से सारे लेक्चर्स को। Thank you so much.